नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी आज की इस वीडियो में दोस्तों महा भारत में कर्ण की भूमिका एक प्रमुक्ख योद्धा के रूप में थी वो दुर्योधन के पक्ष में थे और कुरुक्षेतर युद्ध में अपने भाईयों के खिलाफ लड़े कर्ण का लक्षय तीसरे पांडव अर्जुन को मारना था लेकिन युद्ध के दोरानी उनकी मृत्यु हो गई कर्ण को एक आदर शिदान वीर माना जाता है कर्ण ने कभी भी किसी मांगने वाले को दान में कुछ भी देने से मना नहीं किया भले ही दोस्तो इसके परिणाम सवरूप उसके अपने प्रान संकट में क्यों ना पड़ गए हो जनम के साथ ही मां का साथ छूट गया माने बद्धुनामी के डर से कर्ण को जनम देने के साथ ही बखसे में बंथ करके गंगा में प्रवाहित कर दिया इससे कर्ण को अपनी वास्तविक्ता का ग्यान नहीं हो पाया और ये उसके लिए मृत्यू का कारण बन गया गुरु परशु राम जी ने कर्ण को शाप दिया कि तुम मेरी दी हुई शिक्षा उस समय भूल जाओगे जब तुम्हें इसकी सबसे ज़्यादा जरूरत होगी शाप की वज़े ये थी कि कर्ण ने शत्रियों के सामने साहस का परीचे दिया था जिससे गुरु परशु राम क्रोधित हो गए क्योंकि उन्होंने शत्रियों को ग्यानना देने की प्रतिग्या ली हुई थी और सत्ते भी यही था कि कर्ण एक शत्रिय थे और दोस्तो वास्तविक्ता का बोध नहीं होने की वज़े से खुद को सूत पुत्र बताया था दोस्तो कर्ण की मृत्यू वज़े ये थी कि कर्ण दुर्योधन का साथ दे रहे थे जो अधरम कर रहा था अधर्म का साथ देने की वज़े से कर्ण का वीरगती को प्राप्त होना भी स्वभाविक है तो दोस्तो महा भारत काल में एक से बढ़कर एक शक्तिशाली योध्धा हुए थे कर्ण, भीश्म द्रोन जैसे युद्धा तो अकेले ही पूरी पांडव सेना को हराने की ताकत रखते थे लेकिन अधरम का साथ देने के कारण इन सब की मृत्यु हो गई लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि करण भीश्म के साथ साथ जो मरे हुई युद्धाओं को पांडवों से आकर मिलना पड़ा ये कथा मूल महाभारत के आश्रम वासी पर्व की है और महाभारत के युद्ध के सोला वर्ष बाद की है जब गांधारी, कुंती, धृतराष्ट्रे सन्यास लेकर वन में रहने लगे लेकिन पांडवों को अपनी माता कुंती की जादा चिंता होती थी इसलिए एक दिन पांडव उनसे मिलने आये थे दोस्तों जब पांडव कुंती से मिलने जाते हैं तब वहां महरिशी वेद व्यास मुनियों के साथ आ जाते हैं पांडव और धृतराष्ट्रे महरिशी वेद व्यास के साथ कुंती, गांधारी, सुभद्रा, दिव्यकथाओं की चर्चा करने लगते हैं तब ही महरिशी वेद व्यास धृत राश्ट्रे से कहते हैं कि महराज आपके हर्दे में जो कहने की इच्छा हो, शीगरी कह डालो, मैं सब कुछ जानता हूँ, आप निरंतर अपने मरे हुए पुत्रों के शोक में जलते रहते हैं, महराज गांधारी, कुंती और द्रौपदी के हर्दे में जो दुख हमेशा बना रहता है, वो भी मुझे पता है, शीरी कृष्ण की बहन सुभद्रा, अपने पुत्र के मारे जाने के बाद, जो दुख मन में धारन करती है, मैं उससे भी अंजान नहीं हूँ, मैं आप सभी की समस्या को दूर करने के लिए ही आया वेदव्यास जी की बात को सुनकर दृतराश्टर ने कुरुक्षेत्र युद्ध के बारे में बताया कि कैसे दुर्योधन की मुर्खता के कारण, कई सारे युद्धा मारे गए, दूसरे देशों के राजा दुर्योधन की सहायता करने के लिए आये थे, वो भी मृत्यू के घाट उतार दिये गए, दृतराश्टर की सारी बाते सुनकर वहां बैठे सभी लोग मरे हुए युद्धाओं के बारे में सोचकर शोक करने लगे, ये सारी बाते सुनकर माता गांधारी वेदव्यास से कहती है, मेरे पुत्रों को मरे हुए, सोला वर्ष बीत गए, लेकिन राजाध्रित राष्ट्रे आज भी अपने पुत्रों के शोक में है, वो आज भी उनके शोक में विलाप करते हैं, आप तो अपने तपोबल से दूसरी स्रिष्टी का निर्मान भी कर सकते हैं, तो एक बार राजाध्रित राष्ट्रे को उनके मरे हुए पुत्रों से मिलान आपके लिए कौन सी बड़ी बात है दुरौपदी मुझे अपनी सारी पुत्र वद्धू में सबसे अधिक प्रिय है बेचारी के भाई बंधू पुत्र सभी मारे गए जिससे बहुत ही दुखी रहती है शिरी कृष्ण की बहन सुभद्रा हमेशा अपने पुत्र अभी जब गांधारी ने ये कहा तब कुंती ने अपने महाते जस्वे पुत्र कर्ण को याद किया तब महरिशी वेद व्यास ने कुंती को देखा तो उन्होंने उनसे पूछा कि देवी आप क्यूं शोक में डूबी हो कुछ कहने की इच्छा हो तो कहो तब कुंती ने सिर जुक महरिशी वेद व्यास को प्रणाम किया और लज्जित होकर उन्हें करण के त्याग के बारे में बताया कि कैसे उन्होंने एक नवजाच शिशु को गंगा में प्रवाहित कर दिया था और उसे नीती के भरोसे छोड़ दिया था उसके लोटने के बाद भी उसे अपना पुत्र स्विकार नहीं कर सकी और सूत पुत्र होने के कारण उसे सब का अपमान सहना पड़ा सबकी बातों को सुनकर मुनिवर वेद व्यास ने कहा आज सारा संसार मेरे तपोबल को देख ले हे गांधारी आज रात को तुम अपने पुत्रों भाईयों उनके मित्रों को देख बार नदी के किनारे सभी लोग आ गए जिसके बाद वेद व्यास जी ने जल में प्रवेश करके गौरव और दोस्तों पांडव पक्ष के मरे हुए युधाओं का आवाहन किया जिसके बाद भीश्म, द्रोन, सारे राजा अपनी सेना के साथ वहां पर प्रकट हो गए वो स इसके बाद राजा बाली, सोमदत और दूसरे बहुत से शत्रियवीर सभी चमकते हुए शरीर को धारन करके जल से बाहर प्रकट हुए पांडव अपने भाई कर्ण को देख कर फूट फूट कर रोए क्योंकि जब कर्ण जीवित थे तब उन्हें कभी भी उनका सम्मान नही किया था क्योंकि कर्ण की मृत्यू के बाद ही उन्हें पता चला था कि वे उनके बड़े भाई थे और इस सच को जान कर युधिश्टर ने नारी जाती को श्राब दिया था इसके बारे में विस्तार से दोस्तों बात करेंगे अभी फिलाल अपनी कथा पर वापिस आते हैं कर्ण से दोबारा मिलने के कुछ समय के बाद उनका दुख दूर हो गया इसके बाद सभी पांडव कर्ण से प्रसनता पूर्वक मिलकर बड़े भाई जैसा प्रेम करने लगे इसके बाद अभी मन्यू और द्रौपदी के पांचों पुतरों से मिलकर बहुत ही खुश हुए वो सारे युद्धा भी एक दूसरे से मिलकर बहुत ही प्रसन हुए इस प्रकार मुनी वेद व्यास जी की कृपा से सभी अपने क्रोध को भूल कर शत्रुभाव को छोड़ कर हर्श मनाने लगे ऐसा लग रहा था जैसे उनके बीच कोई दुश्मनी ना हो कौरव और की वज़े से खो दिया था इस तरह से तो सारे मारे गए युद्धा एक रात अपने महल में रहने के बाद सुबह महा से चले गए लेकिन उनके जाने के बाद सबको लगने लगा कि कुरुक्षेतर के युद्ध ने उनकी सारी खुशियों को छीन लिया है क्या दोस्तों करण की मृत्यू हुई और युदिष्टर ने संपूर्ण नारी जाती को श्राप दे डाला था आखिर क्या था वो श्राप और क्यूं दिया था कुरुक्षेतर के युद्ध के सतरवे दिन करण और अर्जुन में एक भयंकर युद्ध हो रहा था युद्ध के दोरान जब मार्ग पर कायर चला करते हैं तुम उस मार्ग पर मत चलना क्योंकि तुम एक कुशल युद्ध हो तुम्हे तो अपने आपको और भी जादा श्रेष्ट साबित करना चाहिए इसलिए जब तक मैं इस फसे हुए पईये को निकाल रहा हूं तब तक तुम रत पर चड़कर हैरान हो जाएंगे जब अरजुन ने करन का वद्ध किया तब करन के शरीर से रक्त की धाराएं बह रही थी और उनका सरधर से अलग हो गया था लेकिन फिर भी करन का शरीर सूरे के समान चमक रहा था शेर की मृत्यू के बाद भी हिंड जिस तरीके से उसे देखकर भेभीत हो जाते हैं उसी परकार करन की मृत्यू के बाद भी उनके शरीर को देखकर पांडव है भीत हो गये थे करन की मृत्यू से समपूर्ण ब्रहमंड में मातम चा गया था तो दोस्तों यदि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक करके दोस्तों रिष्ट झाल झाल झाल